जे डी जे एस्ट्रोलोजी में हम आप सब एकार स्वागत करते हैं जे एक नेश्वलाय वर्दाय सुरभ प्रियाय लंबो दराय सकलाय जगत्विताय जे डी जे एस्ट्रोलोजी में मैं दवाकर वसेष्ट आप सबी का स्वागत करता हूँ मित्रो जिन्दगी में कभी-कभी ऐसे मौके आते हैं जब हम किसी दोरहय पर खड़े होते हैं और हमें हमारी समस्या का समाधान निकलता नजन नहीं आता है तो आज हम आपको एक ऐसा तरीका बताते हैं जिसके माध्यम से आप अपनी परेशानी से बाहर आने का जास्ता ढून पाएंगे मित्रो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके मन के अंदर कोई जिग्यासा होती है किसी चीज़ को लेकर के लेकिन आप उस जिग्यासा को शांत नहीं कर पाते यानि कि आप इसी उल्जन में रहते हैं कि हमारा यह काम होगा या नहीं होगा मैं ये करूं या नहीं करूं ऐसा हो पाएगा या ऐसा नहीं हो पाएगा तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यही बताने वाले हैं कि इसका तरीका क्या है कि आप अपने मन की जिग्यासा को कैसे शांत कर सकते हैं और कारे होगा अत्वार नहीं होगा इस बारे में आप कैसे जनकारी प्राप्त कर सकते हैं तो मित्रो राम चरित्र मानश में इस समस्या का समाधन मुझूद है को स्वामी तुसी दाजी ने जो राम चरित्र मानश लिखा है उसके अंदर उन्होंने स्री रामशला का प्रिश्णावली बनाई है जो कहीं न कहीं हर बात पर सही और सटीक बैठती है अब आपको करना क्या है? मान लीजिए आपका कोई प्रश्ण है, आपके मन में कोई जिग्यासा है किसी चीज को लेकर और आप अपना बहप्रश्ण उस प्रश्णावली के माध्यम से ढोनेंगे तो आपको उसके होने और ना होने का पता चल जाएगा जैसे कि मान लीजिए, आपने सोचा क्या जो मेरे लिए रिष्टा आया है क्या उस जगा मेरा बिभा हो जाएगा ऐसा आप सोच लीजिए और यह इसके लावा कोई भी प्रश्ण हो तो उसको भी आप सोच सकते हैं कि मेरा ये काम हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है आपको भगवन श्री राम जी के चर्णुक में ध्यान लगाना है यानि कि भगवन श्री राम का ध्यान करना है और उसके बात अपने हाथ की ये वाली उंगली या फिर कोई एक कलम या पैन ले करके आखें बंद करके ये राम शलाखा जो है इसमें कहीं भी एक जगा आप रख दीजिए और जहां पर आपने रखी है उस जगे का जो शब्द है उसको आप किसी और कागज पर लिख लीजिए जैसे कि इसमें लिखा हुआ है साथ इसके बाद का अब नवा अंक फिर गिनिए एक, दो, दीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ तो ये दो अक्षर हो गए इसके बाद फिर नवा अक्षर गिनिए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ तो इस प्रकार से जब तक एक चौपाई पूरी नहीं हो जाती तब तक आप अक्षरों को लिखते जाएए एक के बाद एक नवा अक्षर आप लिखते जाएए चौपाई जरूरी नहीं है शुरूबाद से ही शुरू हो चौपाई बीच से भी शुरू हो सकती है वह आपको पहचाननी है जब चौपाई पूरी हो जाएगी तो उसके बाद दूसरे रामचरितर मानस में ही दूसरे पीच पर उनका उत्तर लिखा हुआ है वह चौपाई आप वहाँ पर पढ़े और उसका उत्तर जाने उस उत्तर में लिखा हुआ होगा कि इस कारे में भलाई है या इस कारे में भलाई नहीं है जैसा होना होगा आपके साथ वैसा आपको उसका उत्तर प्राप्त हो जाएगा कारे का होना या ना होना जामचरितर मानस के माध्यम से आपको प्राप्त हो जाएगा और यह मैंने कही बार खुद पर भी और और लोगों पर भी इसको प्रियोख करके देखा है और मैंने हर बार इसको हर तरह से समस्या का समाधन करते हुए पाया है क्योंकि यह जो रामचली तुमानश है इसकी जो ताकत है जो भगवान का साक्षाती यह गरंत है भगवान शीरामचली जी का तो इसका सवाल का जबाब बिल्कुल सठीक आता है तो आप भी इस प्रकार से अपनी समस्या का समाधन कर सकते हैं बहुत सारे माता भेन भाई भेन्दूओं को इसके बारे में पता होगा जिनको पता नहीं है उनकी लिए हमने ये वीडियो बनाया है आशा करते हैं आप सभी को ये जनकरी पसंद आएगी इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ नमस्कार